सर मैं मेडिकल पे बोल रही थी कि एक स्कीम है Madhya Pradesh की Ayushman Card जिसमें पाँच लाख तक मुफ्त इलाज होता है। लेकिन अभी मेरा दो तीन दो चार महीने पहले का हालिया एक्सपीरियंस है। पाँच लाख में जो मुफ्त इलाज होता है Ayushman Card पे आप चले जाइए Madhya Pradesh के किसी भी सरकारी अस्पताल में जब किसी को बड़ा ऑपरेशन या किसी भी चीज़ को पाँच लाख के अंदर करवाना हो वो हॉस्पिटल वाले एक्सेप्ट ही नहीं करते उस कार्ड को। एक्सेप्ट ही नहीं
अरे एक एक अरे एक सेकंड रुक जाओ यार, कोई बोल रहा है somebody is making sense please listen.
उस कार्ड को हॉस्पिटल वाले एक्सेप्ट ही नहीं करते, वो कहते हैं इसका पैसा हमारे तक नहीं आएगा और जो लोग हैं, जो परिवार है, उसको अपने से कैश देना पड़ता है। अगर उनके पास कोई मेडिकल कवरेज नहीं है, किसी कंपनी में नहीं उनकी फैमिली वाले, तो उनके खुद के पैसे जाते हैं, वो कर्ज लेकर इलाज कराते हैं, ऑपरेशन कराते हैं। उस Ayushman Card का कोई मतलब नहीं है, वो कचड़े के डब्बे में जाता है। दूसरी चीज़, अगर आप देखेंगे जो छोटे जगह, जैसे मैं अमरकंटक के पास अनूपपुर में मेरे फादर पोस्टेड हैं, मैं वहाँ रही हूँ। अमरकंटक में मैं आई जी एन टी यू एक यूनिवर्सिटी है, इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी, वहाँ पास आउट हूँ। तो वहाँ पे मैंने देखा है गांव में जाकर, सर वहाँ पे अस्पताल है लेकिन कोई डॉक्टर नहीं है। ट्राइबल्स के लिए बोलते हैं हम इतना काम करते हैं तो कोई काम नहीं होता सर। अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट है, ज़िला, उसके बावजूद वहाँ पर शायद 20-25 साल से एक ही दो डॉक्टर हैं जो ढंग के हैं, बाकी कोई भी जाता है। आप सुबह छः बजे किसी का एक्सीडेंट हो जाए, किसी को सांप काट दे, कोई मर जाए, लेकिन आपके पास कोई ढंग का डॉक्टर नहीं है जो इलाज हो जाएगा। मेडिकल के क्षेत्र पे इतनी बिगड़ी हुई हालत है, इतनी बिगड़ी हुई, और ये Ayushman Card सिर्फ ढिंढोरा है सर, सिर्फ ढिंढोरा है, इसका कोई मतलब नहीं होता है किसी भी तरीके का।
मैं बता रहा हूँ आप, मैं जेके एल एन मेडिकल कॉलेज से पढ़ता हूँ, वहाँ पे आइएगा और Ayushman Card आपके पास होगा, मेरा नंबर लीजिए, मैं मेरे संपर्क करिए, मैं आपका इलाज करवाता हूँ।
सौरभ जी, मैं डॉक्टर हूँ, मैंने मैं इस चीज को बिल्कुल बिल्कुल क्लियर
आप आइए, आप आइए। ये देखिए झूठ बात नहीं, मैं बिहार से हूँ, मैं प्रॉपर।
एक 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 सेकंड एक सेकंड एक अरे एक सेकंड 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 अरे अरे दीदी सुनिए तो सुनिए तो।
गलत बात है, बिल्कुल बिल्कुल झूठ नहीं है, एक भी एक्सपीरियंस है इसलिए।
बिल्कुल सही कह रही हैं वो सौरभ जी जी
एक सेकंड भाई साहब। सरकारी योजनाएं लागू होती हैं, कागज़ पर उनके आंकड़े और उनकी उपलब्धता प्रस्तुत की जाती है। आपको ग्राउंड से एक फीडबैक मिल रहा है रियल टाइम कि डॉक्टर्स लौटा रहे हैं, ठीक है। अब आपकी इच्छा है कि आपका तो नहीं नहीं सब ठीक है, या आपकी इच्छा शक्ति है कि आप उस बग को फिक्स करो। जहाँ जहाँ योजना के क्रियान्वयन में जो शिकायतें आ रही हैं, अगर वो कह रही हैं कि वो इफेक्टिव नहीं है योजना, you have to fix it. उसमें डिनाइल मोड में क्यों रहना है भाई?
बिल्कुल नहीं है, इसलिए नहीं है, उसका कारण मैं बता रहा हूँ। मेरे एक डॉक्टर साहब हैं, मेरे सीनियर हैं काफ़ी, उनका खुद का हॉस्पिटल है। दस जी जी मैं भी डॉक्टर हूँ, हमीदिया हॉस्पिटल से मैं पास आउट हूँ।
आप भी डॉक्टर हैं?
और मैं आपको बता रहा हूँ कि उनके दस करोड़ रुपए पेंडिंग है आयुष्मान से। क्यों वो करेंगे किसी का इलाज? प्राइवेट हॉस्पिटल है, उन्होंने लोन लेके अस्पताल बनाया है, बिल्कुल लोन लेके उन्होंने अस्पताल खोला।
आप कह रहे हो कि प्राइवेट इसलिए लौटा रहे हैं क्योंकि पेंडिंग बिल है।
दो साल कोविड में उन्होंने पूरा पूरा उन्होंने जो आयुष्मान का वो था उसका फ़ायदा दिया, उन्होंने काम करा। लेकिन अभी तक उनका लोन गवर्नमेंट ने जो वो सॉरी जो उनका आयुष्मान का जो बिल है नहीं हुआ।
आयुष्मान का जो भुगतान सरकार की तरफ से होना चाहिए वो नहीं हुआ।
अब कैसे आप सोचिए कि कैसे करेंगे। दूसरी बात, उन्होंने कहा कि ट्राइबल एरिया में डॉक्टर नहीं जाते हैं। आप आ, मैं गया था अभी सिंगरौली की ही बात बता रहा हूँ, वहाँ जिस जगह पे जो ये जगह बता रहे हैं, जो ट्राइबल एरिया है, वहाँ पे जो डॉक्टरों के रहने की व्यवस्था है, वहाँ पे एक आम आदमी रह ही नहीं सकता। सरकार वहाँ पे रहने की व्यवस्था बिल्कुल प्रोवाइड नहीं करती, कोई ऐसी व्यवस्था नहीं रहती जिसके कारण एक डॉक्टर यहाँ Bhopal से पढ़ने के बाद वहाँ जाके अपना जीवन यापन कर सके और रह सके। उसे भी तो अच्छी फैसिलिटी चाहिए, इसके लिए कुछ इंसेंटिव देना चाहिए। केंद्र सरकार के जितना बराबर पेबल नहीं है। एक एमबीबीएस डॉक्टर अगर हमीदिया अस्पताल में काम करता है तो उसकी तनख्वाह होती है छप्पन हज़ार रुपये, वही एमबीबीएस डॉक्टर अगर एम्स अस्पताल में काम करता है तो उसकी तनख्वाह होती है एक लाख से ज़्यादा। अब आप बताइए, डॉक्टर ट्राइबल एरिया में जाके काम करना चाहेगा या फिर एम्स जैसे संस्थानों में काम करना चाहेगा या फिर प्राइवेट प्रैक्टिस करना चाहेगा? तो ये एक बहुत बड़ा लूप होल है। केंद्र सरकार
आपने बता दिया कि जिन डॉक्टर्स पे इल्ज़ाम धरा जा रहा है, एक सेकंड, हाँ,
सर जनता कैसे रह रही है?
मैं
अगर ट्राइबल एरिया में डॉक्टर्स नहीं रह पा रहे, उनकी व्यवस्था नहीं, तो जनता कैसे रह रही है? आप ये देखिए ना।
नहीं नहीं, ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, दो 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 please do not mix the topic. उनका ये कहना है कि डॉक्टर्स को जो एक बेसिक प्रीमाइस, बेसिक फैसिलिटी मिलनी चाहिए, ठीक है। एक डॉक्टर, एक व्यक्ति है जिसने एक सरकारी कॉलेज से डॉक्टरी की इंटर्नशिप की, अब उसके पास ऑप्शन है, जैसे आप एक ऐप के लिए काम करती हैं, यू हैव अ चॉइस ना कि आप यहाँ काम कर रही हैं, आप दिल्ली जाके काम कर सकती हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर हम उन इलाकों में नौकरी करने जाना चाहें तो उन्होंने दो विषय उठाए। पहला, पे पैरिटी की बात कही कि एम्स में कैसा है और स्टेट में कैसा है, पॉइंट वन। पॉइंट टू ये कह रहे हैं कि वहाँ पे रहने की, ऑपरेट करने की, क्योंकि मैं बहुत डॉक्टर कम्युनिटी से जुड़ा हुआ हूँ, घर में लोग हैं, तो वो ये चीज़ कहते हैं कि आपको रूरल सेक्टर में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना होगा, सहूलियतें, ताकि डॉक्टर्स वहाँ जाके काम करें। ये डॉक्टर का पक्ष है, आपका नागरिक का पक्ष है, आप अपनी जगह सही हो, है ना, कि अनूप शहर में किस तरह की फैसिलिटीज होनी चाहिए। ये सरकार का पक्ष नहीं रख रहे हैं, ये कह रहे हैं कि डॉक्टर्स क्यों हिचक रहे हैं जाने से, और जो इन्होंने एक प्राइवेट हॉस्पिटल की बात कही कि बिल उनका पेंडिंग है आयुष्मान तरफ से। आप क्या कह रहे थे?
मैं कह रहा था, जैसे दीदी बोल रही थी कि Ayushman Card फेंक देना चाहिए, उसका कुछ लाभ ही नहीं है। आप आइए, मैं एल एन मेडिकल कॉलेज में पढ़ता हूँ, प्राइवेट कॉलेज है। आप ये भाई साहब हमीदिया में पढ़े हैं, पिछले पढ़ चुके हैं। मैं मेरा वहाँ आना जाना लग, लगा रहता है क्योंकि मेरे दोस्त वहाँ पे हैं। मैं हमीदिया हमीदिया का भी बता रहा हूँ, हमीदिया में Ayushman Card एक्सेप्ट होता है और आप जाइए।
बिल्कुल सरकारी में होता है। नहीं नहीं, बिल्कुल सरकारी में बिल्कुल होता है।
और मैं प्राइवेट की बात मैं प्राइवेट की बात बता रहा हूँ, प्राइवेट का प्रा, एक सेकंड एक सेकंड सर, आप
मैं मैं सिर्फ प्राइवेट की बात बता रहा था और उसको मैं जनरलाइज नहीं कर रहा हूँ। सबसे बड़ी बात है, अगर दस अस्पतालों की बात की जाए तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सबका बिल पेमेंट नहीं हुआ होगा, लेकिन जहाँ वापस कर रहे हैं वहाँ का मेन विषय यही होता है कि उनका बिल पेमेंट नहीं होता।
तो आप मेरी बात ये है,
जी जी,
एक सेकंड, हाँ,
जी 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 आ, मैं बता रहा हूँ, आप एल एन मेडिकल कॉलेज हो गया, बंसल हो गया, आप चले जाइए वहाँ पे। Ayushman Card धड़ल्ले से वो तो खोजते हैं कि Ayushman Card वाले कहाँ हैं, उनके लिए एक अलग बिल काउंटर बना के रखा है। आपको अगर विश्वास नहीं है तो आप ग्राउंड रिपोर्ट लेके चले जाइए जेके हॉस्पिटल को लाभ।
I think we should, after the elections we should do a detailed report कि आयुष्मान की रीच कहाँ हुई है और कहाँ उसमें विसंगतियाँ आ रही हैं, क्योंकि ये अपने आप में एक बहुत डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन की मांग कर रहा है, क्योंकि एक कह रहा है कि प्राइवेट वाले स्वागत कर रहे हैं, दूसरी गुस्से में कह रहे हैं कि फेंक देना चाहिए, तीसरे उसकी ऑपरेशनल दिक्कतों को बता रहे हैं।
पूरा एक मेडिकल ही बहुत बड़ा विषय है सर। मेरा एक